हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं योगेश आपका साथी और आप देख रहे हैं योगेश लर्निंग एकेडमी का यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं राजनीतिक शास्त्र के बारे में, अर्थात पॉलिटी के बारे में। चलिए भाई, बात करेंगे पॉलिटी की, फर्स्ट क्लास रहेगी। और दोस्तों, ऐसी ऐसी सभी क्लासेस बेहतरीन तरीके से आप सभी को प्रोवाइड करा दी जाएगी। और चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले चैप्टर संविधान सभा से, अर्थात constituent assembly के बारे में आज हम बात करेंगे। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, यकीन मान के चले। तो चलिए भाई, संविधान सभा के बारे में बात करते हैं। संविधान सभा, संविधान सभा को constituent assembly के नाम से जाना जाता है, ये बात आप अच्छी तरह से याद रखेंगे। सबसे पहले आखिर ये विचार सबसे पहले किसके मन में आया, कहां से आया, तो आप याद रखेंगे सबसे पहले ये विचार ब्रिटेन में आया था। ब्रिटेन में किस व्यक्ति को आया था, तो आप याद रखेंगे सर हेनरी मेन को। सबसे पहले ये विचार आया कि क्या होना चाहिए, एक संविधान सभा होनी चाहिए, एक असेंबली होनी चाहिए कॉन्स्टिट्यूएंट की, इतनी बात आप याद रखेंगे। लेकिन ब्रिटेन पहला ऐसा देश नहीं था जिसने इसको लागू करा था, तो ब्रिटेन लागू करने वाला पहला देश नहीं था। सबसे पहले संविधान सभा को लागू किसने किया था, तो आप याद रखेंगे अमेरिका और फ्रांस ने। ये दोनों देश ऐसे थे जिन्होंने सबसे पहले जो है वो सर हेनरी मेन की बात को माना था, एक्सेप्ट किया था। अब बात करते हैं भारत के अंदर जो है वो इसकी डिमांड कब उत्पन्न हुई, कब पैदा हुई, कब जो है सबसे पहले संविधान सभा की मांग भारत में उठी। तो आप एक बात याद रखेंगे, बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा, बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा अठारह में स्वराज विधेयक अर्थात स्वराज बिल की मांग की गई और इस बिल के थ्रू ही सबसे पहले भारत में संविधान सभा की मांग की गई थी। यह बात आप याद रखेंगे। एक क्वेश्चन यहां से इंपॉर्टेंट ये बन जाता है और ये आपका छूट ना जाए इसलिए मैंने नोट में लिख दिया है कि पूर्ण स्वराज की मांग भारत में सबसे पहले किसने करी थी। पूर्ण स्वराज की मांग तो आप याद रखेंगे 1921 में, 1921 में सबसे पहले हसरत मोहानी जी के द्वारा, हसरत मोहानी जी, ये नाम आपको अच्छी तरह से याद रखना है, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए स्वराज विधेयक की बात की जाए तो किसके द्वारा ये मांग उठाई गई थी, तो आप कहेंगे बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा। लेकिन पूर्ण स्वराज की मांग, पूर्ण स्वराज की मांग सबसे पहले 1921 में हसरत मोहानी जी के द्वारा यह मांग की गई थी। इसके अलावा आप एक बात और याद रखेंगे, 1922 में महात्मा गांधी जी ने, महात्मा गांधी जी ने 1922 में यह मांग करी कि भारत का जो संविधान है वो भारतीयों की इच्छा के अनुसार होगा। क्या कहा मैंने दोस्तों, दोबारा सुन लीजिए, भारत का संविधान भारतीयों की इच्छा के अनुसार होना चाहिए। यह मांग सबसे पहले किसने करी थी, तो आप याद रखेंगे महात्मा गांधी जी के द्वारा 1922 में। बाद में 1933 में इनकी एक पत्रिका छपती है जिसका नाम है हरिजन।
हरिजन पत्रिका। हरिजन के बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाहूंगा। एक पत्रिका थी इनकी, हरिजन पत्रिका, और इसका जो अर्थ होता है दो अर्थों में, दो शब्दों से मिलकर के ये आपका जो है वो शब्द बना हुआ है हरिजन। इसमें हरि का अर्थ होता है विष्णु भगवान, अर्थात भगवान के बारे में बात चल रही है, और जन का मतलब होता है लोग, अर्थात आप कह सकते हो हरि के लोग, अर्थात भगवान विष्णु के जो लोग हैं, जो समर्थक हैं या उनके भक्त हैं। समर्थक कहना सही नहीं रहेगा यहां पर, जो उनके भक्त हैं उन लोगों के बारे में। अर्थात कुल मिलाकर के भारत के अंदर उस समय पर ना जो ऊंच नीच वाली होती है, अनटचेबिलिटी जिसको कहा जाता है, वो बहुत ज्यादा चल रही थी। तो ऐसी स्थिति में महात्मा गांधी साहब ने हरिजन एक शब्द चुना उन व्यक्तियों के लिए जिनको लोग नीचे समझते थे या फिर नीची कास्ट का समझते थे। बाद में इसको शब्द को हटा दिया गया, पूर्ण रूप से बैन कर दिया गया, और आज इसके जो इसके स्थान पर है अनुसूचित जाति का, अनुसूचित जाति का प्रयोग किया जाता है। यह बात आप अच्छी तरह से याद रखेंगे, यह पूर्ण रूप से भारत के अंदर बैन है। आज भी दोस्तों पाकिस्तान के अंदर हरिजनों को हरि के नाम से जाना जाता है, यह आप अच्छी तरह से याद रखेंगे। पाकिस्तान में अभी भी यह सब चलता है, लेकिन वहां पर इसको हरि कहा जाता है। ये बात आप अच्छी तरह से याद रखेंगे। तो मैंने आपको बताया कि पत्रिका 1933 में छपती है, किसकी? महात्मा गांधी जी की, जिसके अंदर इस पत्रिका में यह जो है वो लिखा हुआ है कि भारत का जो संविधान है वो भारतीयों की इच्छा के अनुसार होगा। ऐसी बात कहने वाले कौन थे? महात्मा गांधी साहब। अब एक बात नोट करने की है, आपने नाम सुना होगा मोतीलाल नेहरू जी का। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के पिताजी थे मोतीलाल नेहरू जी। 1924 में इन्होंने क्या करा था? संविधान सभा की मांग करी थी। याद रखेंगे 1924 में मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा भी संविधान सभा की मांग हो चुकी है। अच्छा, संविधान सभा की जो औपचारिक मांग है, औपचारिक, औपचारिक यानी कि फॉर्मल डिमांड, तो फॉर्मल डिमांड कब हुई थी? तो आप याद रखेंगे 1934 में। और ये very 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 important question है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बना हुआ है। M N Roy, M N Roy के द्वारा कह लीजिए या फिर मानवेंद्र नाथ राय, इनका पूरा नाम है, इनके द्वारा जो है वो 1934 में फॉर्मल डिमांड की गई थी या फिर औपचारिक मांग की गई थी, किसकी? संविधान सभा की। अच्छा, इस बात को, इस औपचारिकता को, अर्थात इसको आधिकारिक मांग कब बदल दिया गया? कांग्रेस के द्वारा बदला गया। कब बदल दिया गया? ऑफिशियल का मतलब आधिकारिक, कब बदल दिया गया? तो आप याद रखें कांग्रेस के द्वारा 1935 में, 1935 में कांग्रेस के द्वारा संविधान सभा की औपचारिक मांग को आधिकारिक मांग में बदल दिया गया 1935 में। यह बात आप अच्छी तरह से याद रखेंगे। तो कभी भी पूछ लिया जाए क्वेश्चन कि फॉर्मल डिमांड किसने की थी संविधान सभा की, तो एम एन रॉय 1934 में, यह बात आप अच्छी तरह से याद रखेंगे। लेकिन कभी पूछ लिया जाए इसकी आधिकारिक मांग, अर्थात इसकी ऑफिशियल मांग, ऑफिशियल डिमांड जो है वो किसने करी थी और कब करी थी, तो आप याद रखेंगे कांग्रेस के द्वारा की गई थी 1935 में। अब भाई आप एक बात याद रखेंगे, कांग्रेस का जो फैजपुर वाला अधिवेशन हुआ था, फैजपुर कब हुआ था भाई ये फैजपुर वाला अधिवेशन? तो आप याद रखेंगे 1937 में, 1937 में। इसके अध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। 1937 में कांग्रेस का अधिवेशन होता है फैजपुर में। भाई ये फैजपुर कहां है? तो आप याद रखेंगे ये महाराष्ट्र में एक गांव है, फैजपुर में अधिवेशन होता है जिसका नाम है कांग्रेस का फैजपुर अधिवेशन। और इस वाले अधिवेशन के अंदर जो है वो जो अध्यक्ष रहते हैं इसके कांग्रेस के, तो आप अच्छी तरह से याद रखेंगे पंडित जवाहरलाल नेहरू, और इनके द्वारा जो है वो किसकी मांग की जाती है?
संविधान सभा की मांग की जाती है। यह पहला ऐसे अधिवेशन था जो गाँव में हुआ था। इतनी बात आपको अच्छी तरह समझ में आ जानी चाहिए। इसके अलावा भाई मुझे ऐसा लगता है कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने जरूर जिक्र करना चाहिए, तो उस क्वेश्चन का जिक्र करे बिना मैं रह नहीं पाऊंगा। चलिए, क्वेश्चन क्या है कि महात्मा गांधी जी की कई बार पत्रिकाएं पूछी जाती हैं। कौन कौन सी वो पत्रिकाएं हैं? तो एक तो आप याद रखेंगे पत्र पत्रिकाएं इनके द्वारा जो संपादित की गई हैं या जिनके ये संपादक रहे हैं, तो वो कौन कौन सी है। नंबर एक तो आप याद रखेंगे नवजीवन, बहुत पूछा जाता है पेपर में भाई, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि नवजीवन पत्रिका के संपादक कौन है, आप याद रखोगे महात्मा गांधी जी। इसके अलावा young India, most important, young India, इसके भी संपादक कौन है? महात्मा गांधी जी। इसके अलावा एक और आप याद रखेंगे indian opinion, Indian Indian opinion most important. और एक और आपको याद रखना है इसके अलावा आपका हरिजन। ये चार पत्रिकाएं जो मैंने आपको बताई कौन कौन सी, नवजीवन हो गई, यंग इंडिया हो गई, indian ओपिनियन हो गया और इसके अलावा हरिजन। ये चारों की चारों पत्रिकाएं महात्मा गांधी जी के द्वारा संपादित की गई हैं। चलिए अब दोस्तों, फैजपुर जो अधिवेशन होता है, महाराष्ट्र में जो अधिवेशन होता है, उस अधिवेशन के बाद भारत में ये जो कांग्रेस की जो संविधान सभा की मांग थी, ये इसने तूल पकड़ लिया। अर्थात अब भारत में संविधान सभा की मांग को लेकर के अंग्रेजों पर दबाव बनाए जाने लगा। और ध्यान रखना है, इसके बाद अंग्रेजों ने एक प्रस्ताव लेकर के अंग्रेज आए और इस प्रस्ताव को कहा जाता है अगस्त प्रस्ताव। ये अंग्रेज सोचते थे कि भारतीय कम पढ़े लिखे हैं और इनको आसानी से बेवकूफ बनाया जा सकता है। तो दोस्तों याद रखना है, 8 अगस्त 1940 को एक प्रस्ताव आता है। इस प्रस्ताव के दौरान जो ब्रिटेन की सरकार थी उसका यह कहना था कि ब्रिटेन सरकार ने भारतीय संविधान सभा को क्या दे दी, स्वीकृति दे दी। अर्थात ये कहते थे ब्रिटेन सरकार वाले कि भारत का भी क्या होना चाहिए, एक संविधान होना चाहिए और उसके लिए सबसे पहले संविधान सभा का होना अति आवश्यक है। लेकिन दोस्तों एक बात आपको याद रखनी है कि भारतीयों ने, या फिर ये कह लीजिए कि भारत ने इस स्वीकार, इसे स्वीकार नहीं किया। भारत ने इस अगस्त प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया। क्यों नहीं किया स्वीकार? क्योंकि दोस्तों इसके अंदर लिखा हुआ था कि इसमें लिखा हुआ था कि इसमें ये जो आपका संविधान सभा होगी इसमें मुख्यतः कौन होंगे, भारतीय होंगे। मुख्यतः भारतीय होने का अर्थ यह है कि भारतीय के अलावा इसमें अंग्रेज भी होंगे, क्योंकि मुख्यतः भारतीय होने का मतलब यही तो हुआ ना कि इसमें अन्य लोग भी होंगे। तो अन्य लोग कौन बचे? अब आपके अंग्रेज। तो भारतीय अगर कभी भी अंग्रेज भारतीय सभा में या फिर यूं कह लीजिए संविधान सभा के अंतर्गत रहेंगे तो क्या ये भारत के लोगों के बारे में सोचेंगे? बिल्कुल नहीं सोचेंगे। भारतीयों के हित के बारे में बिल्कुल नहीं सोचेंगे। तो फिर क्या फायदा ऐसी संविधान सभा का? तो दोस्तों इसलिए भारत के लोगों ने, या फिर यूं कह लीजिए कि कांग्रेस ने जो है वो इसको स्वीकार नहीं किया।
ये हो गया आपका अगस्त प्रस्ताव। इसके बाद आपको याद रखना है 1942, मार्च 1942, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये बात आप याद रखेंगे। इसे बोलते हैं crips mission. ये भारत कब आया तो आप याद रखेंगे मार्च 1942 में crips mission आया। अब दूसरा विश्व युद्ध की बात है, दूसरा विश्व युद्ध चल रहा था तो उस समय पर ये जो ब्रिटेन वाले थे ये चाहते थे कि भारतीय, जो भारतीय लोग हैं वो इनका समर्थन करें, इनका जो है वो सहायता करें इनकी दूसरे वर्ल्ड वार में और इनकी तरफ से लड़ें। और ऐसी स्थिति में याद रखना है एक पद या फिर यूँ कह लीजिए एक सदस्य की, एक सदस्य का इन्होंने मिशन बनाया जिसे crips mission कहते हैं। इसमें सिर्फ अध्यक्ष कौन थे? स्टेफोर्ड, स्टेफोर्ड क्रिप्स। ये बात आपको याद रखनी है। एक सदस्य ये जो थी टीम थी, आप यूँ कह लीजिए, इसको भी भारतीय लोगों ने स्वीकार नहीं किया। क्यों? इसके पीछे का रीजन ये था क्योंकि ये जो crips mission था या स्टेफोर्ड क्रिप्स था, इसका कहना यह था कि भारत का जो संविधान बनेगा ना, या संविधान सभा जो बनेगी वो सेकंड वर्ल्ड वार के बाद बनेगी, अगर भारतीय सेकंड वर्ल्ड वार में अंग्रेजों का साथ देते हैं। तो भारतीयों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और भारतीयों ने क्या कर दिया, इसको भी अस्वीकार कर दिया कि भाई ये तो एक प्रकार से चाल है और दूसरे वर्ल्ड वार के बाद अगर ये बदल गए तो। तो ये बात आपको याद रखनी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से ये बनता है कि crips mission को पोस्ट डेटेड चेक, बीते समय का चेक किसने कहा है? तो बात आप याद रखेंगे महात्मा गांधी जी ने इसे बीते समय का चेक अर्थात पोस्ट डेटेड चेक की संज्ञा दी है। ये बात आप अच्छी तरह से याद रखेंगे भाई। चलिए, ये इंपॉर्टेंट crips mission हो गया आपका। इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई चीज है तो आप याद रखेंगे कैबिनेट मिशन। कैबिनेट मिशन भारत कब आया तो आप याद रखेंगे 1946, 1946, 1946 में आया। याद रखेंगे तीन लोगों की ये, तीन लोग थे इसमें, तीन लोग कौन कौन? एक का नाम याद रखेंगे जो इसके अध्यक्ष थे पेंथिक लॉरेंस। पेंथिक लॉरेंस जो थे वो इसके अध्यक्ष थे और ये उस समय पर भारत में भारत सचिव के पद पर जो थे वो कायम थे। इसके अलावा दूसरे सदस्य इसमें याद रखेंगे स्टेफोर्ड क्रिप्स और तीसरे आप याद रखेंगे एवी अलेक्जेंडर जो कि नौसेना मंत्री थे उस टाइम पर। तो यहां तक भाई आपको समझ में आ जाना चाहिए कैबिनेट मिशन के जरिए किस प्रकार से आगे कौन-कौन सी चीजें जो है भारत में लाई गई, किस प्रकार से जो है वो अब भारत की संविधान सभा को मंजूरी मिली, ये सारी की सारी बातें हम नेक्स्ट वीडियो के जरिए जो है वो आपके सामने पेश करेंगे। तब तक के लिए भाई आप इन सभी चीजों को अच्छी तरह से कलेक्ट करके, सारे टॉपिक्स को अच्छी तरह से क्लियर करके, यहां से इसका स्क्रीनशॉट लेकर के अच्छी तरह से नोट्स बनाइए और मजेदार तरीके से इसको पढ़ने का प्रयास कीजिए। यकीन मान के चलिए एग्जाम में आपको इनसे संबंधित क्वेश्चन जरूर मिलने वाले हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।